आदिवासी बाहुली डिनोरी जिले में दो करोड दुपे का छात्रवित्ती घोटाला उजागर हुआ है घोटाले का आरोग डिनोरी में पदस्त ततकालन आदिवासी सहायक आयुक्त अमर सिंग उईके पर है कलेक्टर ने इस मामली की जाच के आदेश दिये हैं धिनोरी जिले में दो करोड दुपे का छात्रवित्ती घोटाला सामने आया है मामले को संग्यान में लेते हुए धिनोरी कलेक्टर विकास मिश्रा ने जनजाती विभाग के कमिशनर को पत्र लिख कर जाच करने को कहा है जिसके बाद जनजाती विभाग में हडकंप मचा वर्ष 2019 से 2021 तक अमर सिंग उईके धिनोरी आदिवासी सहायक आयुक्त की पद पर पदस्त थे और उनके कारेकाल के दोरान ही इस घोटाले को अंजाम दिया गया है खास बात यह है कि जब अमर सिंग उईके धिनोरी आदिवासी सहायक आयुक्त बने उस वक्त प्रदेश में कमलनात सरकार थी और आदिवासी विभाग के केबिनेट मंच्री ढुरी विधायक ओमकार मरकाम थे पूर्व केबिनेट मंत्री के ग्रह जिले में आदिवासी चात्र शात्राओं की च्छात्रवित्ती घुटाले को लेकर बीजेपी जिलाध्यक शावदराज बिलाईया ने कॉंग्रेस पर जमकर निशाना साधा है तो भाई पूर्व केविनेक मंत्री ओमकार मरकाम मामले में सफाइक देती हुए खुद को पाक साफ बता रहे हैं मरकाम ने खुद पर एवं ततकालिन कॉंग्रेस सरकार पर लग रह पाइता हूं वह मूत बात यह है कि चात्रवित्ति का विशय हो चाहे बच्चों की गडवेश का अब यह गडवेश को भी अगर आप लोग कहेंगे कि भई हमारी सरकार तो गडवेश अभी केस और 22 और 22 और 23 में जो अभी गडवेश का है गडवेश अभी नहीं मिला है जाते हैं और जब ततकालीन 18-2018 में कांग्रेस की सरकार बनी थी और हमारे दिंडोरी के विधायक ओमकार मरकाम जी आदिम जाती कल्याण विभाग के मंत्री थे उनकी नाक के नीचे उनके ही विभाग में दिंडोरी में ततकालीन साहयक आयोक्त अमर सिंग उईके के द्वार सरकार को लिखके भीजा और हम सब भी प्रदेश नितत्क्वावत करा रहे हैं कि इस तरह का जो ब्रस्टा चार हुआ दोस्यों पर कारवाही की जाए वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए दरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सठी किशलेश हम करते हैं सत्य का अन्वेश समय दखलनी उस आपके हद में आप देख रहे हैं दखलनी उस